नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS channel में स्वागत है। आज हम लोग फिर से न्यूज़ Discussion शुरू कर रहे हैं। आज से दो दिन वो पेपर आया तो उसके Discussion और फिर उसको कैसे करना है, अप्रोच क्या होना चाहिए, उसको लेकर हम लोगों ने बात किया। आज से फिर से इसी ढर्रे पर आ जाए। पेपर देखने के बाद तो ये एहसास हो गया होगा कि न्यूज़पेपर जो है, न्यूज़पेपर को पढ़ना सबसे बड़ी रणनीति होगी आपकी, और कोई भी रणनीति चेंज नहीं करना है। जो मैंने बताया था उसी के अनुसार पेपर आया है। आपके सिलेबस का ही हिस्सा पूछा गया है, कुछ भी खास ऐसा नहीं पूछा गया जिसको लेकर घबराते हैं। पेपर क्या कठिन था? बिल्कुल कठिन था। जिन्होंने अड़सठवीं दिया है ना, उनके लिए वाकई कठिन था पेपर, क्योंकि वो पहली बार इस चीज़ को फेस कर रहे हैं। आप जो 69 देंगे तो आपके साथ एक एडवांटेज होगा को आपको 68 का पेपर देख के एक अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ किस प्रकार का पेपर आपसे पूछा जाएगा। इसलिए ध्यानपूर्वक डेली न्यूज़पेपर को ज़रूर पढ़िए। कोई सा भी एक न्यूज़पेपर, आप मुझसे पूछते हैं बहुत सारे बच्चे मैसेज करके कि कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ें, मैं कोई ईश्वर तो नहीं हूँ, मुझे पता होगा कहाँ से सवाल पूछेगा। मुख्य रूप से मोटिव भी क्या होता है कि करंट सिनेरियो में क्या चल रहा है देश और दुनिया में, उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। वो किस प्रकार से हमारे समाज को, हमारे देश को प्रभावित करता है, इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। इसी पर बस फोकस रखना है। आप हिंदी में कंफर्ट हैं तो राष्ट्रीय संस्करण दैनिक जागरण का पढ़िए, अच्छा है। दैनिक भास्कर भी पढ़ सकते हैं। जनसत्ता में केवल आर्टिकल अच्छा रहता है। हिंदू पढ़ सकते हैं, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ सकते हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ सकते हैं। किसी भी एक न्यूज़पेपर को फॉलो करना है पर डे, और ये आदत में होना चाहिए। जब तैयारी नहीं करते थे हम लोग तब भी हमारे हैबिट में था दैनिक जागरण या कोई एक न्यूज़पेपर तो घर पे आता ही था, उसमें से फ़ोटो काट काट के चिपकाते रहते थे दीवार पर, वो अलग चीज़ है। लेकिन ये तो हैबिट में होता है ना न्यूज़पेपर पढ़ना, इसको हैबिट बना लीजिए। और ऑनलाइन जाके सर्च करेंगे अगर गूगल पर कि दैनिक जागरण PDF, तो बहुत सारे ऐसे वेबसाइट हैं जो इसका PDF फ्री में उपलब्ध करवाते हैं। Telegram चैनल पर भी PDF उपलब्ध है फ्री में। थोड़ा सा बस समय ले रहा हूँ, ज़्यादा दिन नहीं। और आज मदर्स डे भी है तो ज़रूर मनाइए, सम्मान करना चाहिए। बोलने की चीज़ नहीं होती है। जिस जिस माँ के बदौलत पूरे विश्व है, उसका कोई एक दिन कैसे हो सकता है। ओके, बस यही बोलना था और तो कुछ नहीं बोलूँगा। एक चीज़ और मैं एग्ज़ाम के रिगार्डिंग बोल रहा हूँ, मेंस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग क्या बोल रहा क्या बोलना था मुझे कि जो लोग भी मेंस देकर आए हैं उनसे पूछिएगा ज़रा किस चीज़ में उनको सबसे अधिक दिक्कत आई है। पता है सबसे अधिक दिक्कत किस चीज़ में आई है आपको? सबसे अधिक दिक्कत आई है टाइम को मैनेज करने में। क्यों? क्योंकि पेपर लेंदी बन रहा था। तो टाइम क्यों मैनेज करना पड़ रहा है, पेपर लेंदी क्यों लगता है? जब आपको पता नहीं होता है, जब आपके पास कंटेंट की कमी होती है। ध्यानपूर्वक सुनिएगा, दो चार मिनट ही लूँगा, उसके बाद हम लोग Discussion शुरू कर लेंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए। जब आपके पास कंटेंट की कमी होती है तो आपको सोचने में और लिखने में थोड़ी सी आपकी स्पीड कम हो जाती है, तो टाइम आपका ज़्यादा लग जाता है।
इसलिए अभी से ही जितने सवाल लिखने हैं तीन घंटे में डीआई सहित उतने सवाल लिखने का प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। शॉर्ट और लॉन्ग सबका। आप मुझसे पूछते हैं कितने शब्दों में शॉर्ट लिखना चाहिए, ये मुझे कैसे पता होगा कितने शब्दों में लिखना चाहिए। किसी एक प्रश्न में शॉर्ट में आपको जितना स्पेस दिया हुआ है उतने में लिखिए। एग्जाम में तो आप वो भी ख़त्म कर दिया है। स्पेस रहता है एक सवाल के नीचे, उस स्पेस में लिखिए। किसी सवाल में आप थोड़ा सा ज़्यादा लिखेंगे शॉर्ट में ही, क्योंकि ज़्यादा आएगा आपको। किसी सवाल में आप कम लिखेंगे। ये कोई टीचर डिसाइड नहीं कर सकता। एग्जामिनेशन हॉल के अंदर की जो रणनीति होती है वो आपकी अपनी होती है, उसमें कोई टीचर इन्वॉल्व नहीं हो सकता, हर चीज़ गाइड नहीं किया जा सकता है। समझ पा रहे हैं ना? तो अभी से ही टाइम मैनेज करना शुरू कीजिए। टाइम मैनेज करना किस चीज़ के सहित? कंटेंट, क्वालिटी कंटेंट। ऐसा नहीं होगा कि आप आंसर में कुछ भी लिख कर आएंगे। यहाँ पर अगर आप दस पेज की ऐसे लिखने की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप वहाँ पर आठ पेज, नौ पेज अच्छा ऐसे लिख सकते हैं आसानी से। तीन घंटे में तीन ऐसे लिखना होगा। तो टाइम मैनेज पर थोड़ा सा अभी से ही ध्यान दीजिएगा। जब भी आंसर राइटिंग कीजिएगा तो स्टॉप वॉच लगाकर मोबाइल फ़ोन में होता है या घड़ी देखकर कि तीन घंटे मुझे इतना सवाल करना है। बस मुझे यहीं तक बोलना था। बाकी आप लोग भी होशियार हैं, अपना अपना रास्ता निकाल सकते हैं। देखते हैं आज न्यूज़, ये बारह तारीख का न्यूज़पेपर है, क्योंकि सैटरडे संडे में पूरा पूरी पॉलिटिकल चीज़ें भरी हुई थी, उसमें से भी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगा उसको भी मैं डिस्कस कर लूँगा। कर्नाटक इलेक्शन का चुनाव का रिजल्ट वगैरह आया है तो उससे थोड़ा सा ज़्यादा न्यूज़पेपर भरा हुआ था। इसमें बारह तारीख वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं कुछ, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, महाराष्ट्र में जो सरकार वगैरह का बदलाव हुआ है, इसमें से अपने लिए एक ही न्यूज़ निकल कर आता है। पहला क्या? पहला न्यूज़ आता है निकल कर, नोट करना हो तो कर लीजिएगा, दल बदल। दल बदल आते ही कौन सा अनुसूची आना चाहिए ध्यान में? दसवीं अनुसूची संविधान की। कौन सा संशोधन आना चाहिए? तो बावनवां संशोधन आना चाहिए संविधान का। आपसे ये पूछा जा सकता है कि दल बदल के लिए क्या क्राइटेरिया है, कैसे क्या हो सकता है। दल बदल का मतलब ये है कि अगर आप बीजेपी से चुनाव जीते हैं और आपने कांग्रेस की सदस्यता ले ली तो आपकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी, संसद की सदस्यता। आप बीजेपी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर जीत के पहुंचे संसद और आपने कांग्रेस के सदस्यता ग्रहण कर ली तो आपकी सदस्यता रद्द की जा सकती है संसद से। ओके, जो मनोनीत सदस्य होते हैं, मनोनीत सदस्य होते हैं वो अगर छः महीने के बाद जैसे राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, जैसे मान लीजिए मैरी कॉम को मनोनीत किया गया राज्यसभा में, अगर मैरी कॉम जी छः महीने के बाद किसी पार्टी के सदस्य बनेंगी तो उनकी सदस्यता संसद से समाप्त हो जाएगी। छः महीने के अंदर बन सकती है, उसके बाद समाप्त कर दिया जाता है। किसी एक पार्टी के दो तिहाई सदस्य अगर दूसरे पार्टी में चले जाते हैं तो उसको विलय हो जाता है, वहाँ पर दल बदल का प्रावधान नहीं लगता है, किसी की भी सदस्यता रद्द नहीं होगा। यही हुआ है शिवसेना के साथ। शिवसेना के दो तिहाई जो सदस्य थे, दो तिहाई सदस्य थे, वो किस में चले गए? वो भाजपा में शामिल हो गए और उन्होंने पार्टी तोड़कर अलग पार्टी बना ली।
उन्होंने ये क्लेम कर दिया कि हम हैं असली शिवसेना। तो उद्धव सरकार की जो शिवसेना थी उद्धव ठाकरे की, वो बिल्कुल अलग हो गई, अलग थलग पड़ गई। तो दो तिहाई गुट जो है उसने बागी होकर अलग दल ही बना दिया पूरा पूरा। उसने बोला कि शिवसेना हमारा ही है। यही यहाँ पर हुआ है। दो तिहाई से कम रहता तो इन पर दल बदल का या दूसरे जो प्रावधान है वो लगाकर इनका निरस्त किया जा सकता था। दल बदल संबंधी जो भी फैसले लेते हैं वो स्पीकर लेते हैं, लोकसभा के या विधानसभा के। किसी के सदस्यता रहेगी या निरस्त होगी ये स्पीकर फैसला लेता है। लेकिन इस चीज़ का सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट पूर्णावलोकन न्यायिक समीक्षा कर सकता है दल बदल पे जो स्पीकर फैसला लेते हैं उसका। ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। दल बदल में इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है। दल बदल बस ये याद रखिएगा, दसवीं अनुसूची में शामिल है संविधान का, और कौन सा है, फिफ्टी सेकेंड बावनवा संशोधन संविधान का, बस ये याद रहेगा, बस और कुछ भी नहीं था इसमें। आगे बढ़ते हैं, बाकी इस न्यूज़ में अगर कुछ भी ऐसा होगा तो जिसको हम लोग पॉलिटी में डिस्कस कर लेंगे। अगला जो है वो आपका अगला न्यूज़ जो है वो स्वर्ण मंदिर से संबंधित है। यहाँ पर लगातार कुछ समय पहले से हमले वगैरह हो रहे हैं इस चीज़ को लेकर। स्वर्ण मंदिर कहाँ पर है पता ही होगा, सिखों के सबसे पवित्र जगहों में से एक है। और स्वर्ण मंदिर जो है वो अकबर के समय में ये ज़मीन दान में दिया गया था। रामदास, क्या बोल रहा हूँ मैं, रामदास, ओके। उसके बाद यहाँ पर स्वर्ण मंदिर और एक तालाब का निर्माण किया गया, हर मंदिर साहिब। स्वर्ण मंदिर सिख धर्म के संस्थापक बाबा गुरु नानक हैं। गुरु नानक जी किसके समकालीन थे? तो सिकंदर लोदी और बाबर इसके समकालीन थे। गुरु नानक जी के समय में ही कबीर भी थे, एक ही समय में है। उसके बाद से बाकी इतिहास तो आपको पता ही है। गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म पटना में हुआ था, इसलिए भी इम्पोर्टेंट रहता है। और सिखों के जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट साइट हैं उसको ज़रूर ध्यान में रखा कीजिए, और किस गुरु के समय में किस चीज़ पर काम हुआ है इसका भी ध्यान रखिए। जैसे खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी ने किया था, तो ये आप हमेशा आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इससे जुड़े हुए Bpsc में सवाल पूछे जाने की संभावना बनती है। गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म क्योंकि बिहार पटना में ही हुआ था, इसी कारण से मैं कह रहा हूँ। अगले न्यूज़ पर चलते हैं। अगले न्यूज़ में देखते हैं अपने काम की चीज़ क्या है। अगला न्यूज़ जो है वो है कि उन्नीस सौ अंठानवे में हमने परमाणु परीक्षण किया था, तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस उस दिन मनाया जाता है ग्यारह मई को। बुद्ध पूर्णिमा थी, बुद्ध पूर्णिमा उसी के दिन हमने किया था उन्नीस सौ अंठानवे में। इसके पीछे ये किस्सा क्या है ये सब तो पता ही होगा। पहली बार हमने उन्नीस सौ पचहत्तर में ब्लास्ट किया था परमाणु का, लेकिन वो उतना सफल नहीं हुआ था जितना ज़्यादा उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था। उन्नीस सौ अंठानवे के बाद हम घोषित रूप से परमाणु शक्ति संपन्न देश बन गए हैं। और इसमें और क्या खास बात है कि उन्नीस सौ अंठानवे में अगर आप देखेंगे परमाणु ब्लास्ट के बाद क्या हुआ था, पूरा पूरी अगर ब्रॉड व्यू में देखेंगे तो अमेरिका ने अमेरिका और पश्चिमी गुट के सदस्य के बहुत सारे देशों ने हम पर प्रतिबंध लगा दिया था, इकोनॉमिक सैंक्शन। हमने ब्लास्ट जब किया उसके 21 दिन बाद पाकिस्तान ने सुलेमान पहाड़ी की रेंज है पाकिस्तान में, वहाँ पर उसने भी ब्लास्ट किया था। तो उसके बाद दोनों देशों पर इकोनॉमिक रूप से सैंक्शन लगाए गए थे। ओके, इकोनॉमिक सैंक्शन के बाद क्या होगा, हमारे देश का जो इकोनॉमी है उसको रोकने की कोशिश की गई, उसके निवेश को रोकने की कोशिश की गई, कमज़ोर करने की कोशिश की गई। उन्नीस सौ इक्यानवे में हमने सुधार किया ही था और उन्नीस सौ अंठानवे में हमने परमाणु परीक्षण किया। इसके बाद हमारे भारत सरकार ने एक फैसला किया कि कोई बात नहीं, हम खुद को आत्मनिर्भर बनाएंगे और हम खुद से ही खुद का अपनी इकॉनमी को संभालने के लिए सक्षम हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास बाज़ार बहुत बड़ा है। उस समय भी एक अरब के लगभग में आबादी थी, हमारे पास बाज़ार था, इसलिए हम इस शक्ति को झेल गए। लेकिन एक चीज़ उससे निकल कर आया कि इस इकॉनमी को बचाने में विदेशी रेमिटेंसेज जो आते हैं, विदेश से जो लोग हमारे देश के लोग जो पैसा भेजते हैं देश में, उसका बहुत बड़ा योगदान था। तो उसके बाद कौन सा दिवस शुरू किया गया? जो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, जनवरी के महीने में मनाया जाता है सामान्य तौर पर। अब तो दो वर्षीय कर दिया गया है कार्यक्रम, उसकी शुरुआत उसी समय किया गया था। O C I origin of overseas citizen of India, और पी I O, P I O का मतलब क्या होता है? पीपुल्स ऑफ इंडियन ओरिजिन। इस तरह की चीज़ों को शुरू किया गया था। और विदेश में जो हमारे नागरिक रहते हैं, एन आर आई वगैरह रहते हैं या हमारे भारत देश के लोग वहाँ पर रहते हैं, उनके प्रति सरकार ने कुछ अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए प्रवासी भारतीय दिवस जैसी चीज़ों को शुरू किया था। उनको प्रमोट करना, उनको और भी ज़्यादा सेलिब्रेट करना शुरू किया था कि विदेश के जो नागरिक हैं वो भी हमारे लिए डॉलर भेजकर बहुत बड़ा मदद करते हैं। तो ये सब कहानी पूरा आपको पता चल गया होगा कि कैसे क्या हुआ था। अंठानवे के परमाणु ब्लास्ट के बाद बहुत सारा कुछ शुरू हुआ था। प्रवासी भारतीय दिवस वाला कहानी सबको नहीं पता होता है, तो इसलिए मैंने बता दिया है आपको, ताकि आपको इस चीज़ का आइडिया रहे। कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए, जिसके लिए मैं दो अलग से PDF भी लेकर आया हूँ, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखते रहिएगा Video को अंत तक। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज के पेपर का सबसे ज़्यादा। कौन सा है ये? अपने जो विदेश मंत्री हैं वो कहाँ पर गए हैं? वो ढाका गए हैं, बांग्लादेश, और वहाँ पर कुछ खास होने वाला है, उससे रिलेटेड फैक्ट्स नोट कीजिएगा। और इससे जुड़े हुए सवाल आपके मेंस एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा कि बताइए ये जो कार्यक्रम हुआ है या ये जो सम्मेलन हुआ है इसका क्या इफ़ एंड बट हो सकता है, क्या इसके पक्ष विपक्ष हो सकते हैं, उससे जुड़े हुए मुद्दे हो। सबसे पहला तो पीटी के लिए क्या होगा कि विदेश मंत्री एस जयशंकर दो दिवसीय दौरे पर बांग्लादेश की राजधानी ढाका पहुंचे हैं, उनका स्वागत वगैरह वगैरह ने किया। उसके बाद से जयशंकर तीन देशों के दौरे पर हैं, बांग्लादेश के बाद स्वीडन, बेल्जियम का भी दौरा करेंगे। विदेश मंत्रालय के बयान के अनुसार जयशंकर 11 से 12 मई को बांग्लादेश में, 13 से 15 मई को वगैरह रहेंगे। उसके बाद क्या है, इस दौरान वह ढाका में आयोजित होने वाले हिंद महासागर सम्मेलन के छठे संस्करण में भी शामिल होंगे। हिंद महासागर सम्मेलन, हिंद महासागर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका में आयोजित किया जा रहा है। कौन सा इसका संस्करण था? तो छठा था संस्करण। अभी हम जाएंगे इसको डिटेल में देखेंगे क्या है हिंद महासागर एसोसिएशन। इस सम्मेलन में मॉरिशस के उपराष्ट्रपति और वगैरह प्रधानमंत्री शेख हसीना, दुनिया के कई मंत्री भाग लेंगे। अब देखते हैं हम लोग हिंद महासागर सम्मेलन में हमारे लिए क्या क्या खास चीज़, उसको नोट डाउन करना है आपको। ये संस्कृति आई इसका वेबसाइट है, इस पर इसके बारे में दिया हुआ है। यह सम्मेलन 2016 से प्रतिवर्ष आयोजित किया जा रहा है। कब से आयोजित किया जा रहा है? 2016 से। आपके लिए फैक्ट शुरू हो गया, इसको लिख लीजिएगा। क्षेत्र में सभी के लिए सुरक्षा, विकास के लिए क्षेत्रीय सहयोग की संभावनाओं पर विचार विमर्श करने के लिए सम्मेलन महत्वपूर्ण राज्यों और क्षेत्र के प्रमुख समुद्री भागीदारों को एक मंच पर साझा लाने का प्रयास करता है। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर उद्घाटन समारोह के दौरान मुख्य भाषण देंगे और कौन देंगे? एस जयशंकर जी देंगे। और इसका थीम नोट कीजिएगा क्योंकि थीम से सवाल पूछे जाते हैं। इस सम्मेलन का विषय है इस बार शांति, समृद्धि और एक लचीले भविष्य के लिए साझेदारी। शांति, समृद्धि और एक लचीले भविष्य के लिए साझेदारी हिंद महासागर एसोसिएशन का थीम है इस बार का, जो कोविड के बाद की स्थिति और चल रहे रूस यूक्रेन युद्ध पर केंद्रित है। प्रतिभागी, यह सम्मेलन मुख्य रूप से हिंद महासागर के तटीय क्षेत्र देशों को लक्षित करता है, लेकिन बदलते वैश्विक संदर्भ में महत्वपूर्ण प्रासंगिक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए इसके दायरे का विस्तार किया गया है। दो दिवसीय इस सम्मेलन में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर के अलावा मॉरिशस के राष्ट्रपति वगैरह भी भाग लेंगे, वो हमारे काम की चीज़ नहीं है। सेशल्स, सेशल्स की राजधानी विक्टोरिया है। श्रीलंका के पता होगा। मेडागास्कर के मंत्री स्तरीय प्रतिनिधि के साथ भूटान, नेपाल, बहरीन, सिंगापुर के विदेश मंत्री भी भाग लेंगे इसमें। बांग्लादेश द्वारा आयोजित किए जा रहे छठे हिंद महासागर सम्मेलन में 25 देशों के 150 से अधिक प्रतिभागी भाग ले रहे हैं। इस सम्मेलन में सार्क, बीमस्टेक, डी एट जैसे क्षेत्रीय समूह के प्रतिनिधि भी हिस्सा ले रहे हैं। आयोजक, सम्मेलन का आयोजन इंडिया फाउंडेशन द्वारा बांग्लादेश के विदेश मंत्रालय के सहयोग से किया जा रहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपसे क्या पूछेगा कि इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया है, तो इंडिया फाउंडेशन और बांग्लादेश का विदेश मंत्रालय ने मिलकर इंडियन ओशियन सम्मेलन का आयोजन किया, हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किया है। यहाँ तक ये चीज़ें क्लियर हो गया। आगे बढ़ें, हिंद महासागर सम्मेलन का महत्व क्या है। अब सम्मेलन का उद्देश्य हिंद महासागर के देशों के साथ साझेदारी को मजबूत करना, क्षेत्रीय राजनीतिक जुड़ाव को बढ़ाना, संकट की स्थिति में निर्णय लेने की सुविधा प्रदान करना है मुख्य रूप से इसका महत्व। ये भाग लेने वाले देशों में चल रही वैश्विक घटनाओं पर चर्चा करने और भविष्य के कार्यों के लिए सूचित निर्णय लेने का अवसर प्रदान करता है। मुख्य रूप से हिंद महासागर की स्थापना कब हुई? 2016 में। उसका थीम क्या था, कहाँ पर आयोजित हो रहा है, इससे क्या होगा? आप मुझे ये बताइए कि हिंद महासागर सम्मेलन आयोजित करने से क्या होगा मुख्य रूप से अगर हम लोग बात करें तो।
हिंद महासागर जो है उसमें चीन की प्रभुत्व धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, उसको हमें काउंटर करने में मदद मिलेगा कि तुम काहे नेता बनने आ रहे हो यहाँ पर, ये तो हमारा तालाब है, तुम कहाँ गए, तुम जाओ अपना प्रशांत महासागर नेता बनो। समझ रहे हो जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। भारत अपना प्रभुत्व बढ़ा सकता है इस क्षेत्र में, क्योंकि हिंद महासागर में सबसे बड़ी इकॉनमी है हम, चाहे अफ्रीका ले लो चाहे दक्षिण पूर्वी एशिया ले लो, भारत तो लीड कर रहा है हिंद महासागर को। और इन देशों को जब हम साथ में रहेंगे तो जो चाइना की पॉलिसी है रिंग ऑफ पर्ल की या मोतियों की माला की अलग अलग पॉलिसी हमारे खिलाफ बना रहा है, हमें घेरने की रणनीति बनाता है, उसको हम धीरे धीरे कमज़ोर कर सकते हैं। हिंद महासागर के देशों में एकजुटता बढ़ेगी तो आपसी इकॉनमी में भी योगदान बढ़ेगा, आयात निर्यात बढ़ेगा, समुद्री सुरक्षा की स्थिति तय होगी, समुद्र में कोई संसाधन का क्षेत्र होगा उसको साझा रूप से साझा करेंगे। नेपाल जैसे भारत के थ्रू पहुंचता है हिंद महासागर में, भूटान भारत के थ्रू हिंद महासागर पहुंचता है, तो इन देशों की कनेक्टिविटी भी और अच्छी होगी आने वाले दिनों में। यही सब मुख्य मुख्य चीज़ें हैं जो आपको लिखना पड़ेगा बना बना के। चार उसके उद्देश्य होते हैं, बाकी पांच बना के खुद की तरफ से लिखने होते हैं। समझ पा रहे हैं ना मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगले पर चलते हैं कि विदेश मंत्री तेरह से पंद्रह मई को स्वीडन की यात्रा करेंगे। इस दौरान वह यूरोपीय संघ ईयू के दूसरे हिंद प्रशांत मंत्री स्तरीय मंच इंडो पैसिफिक मिनिस्ट्रियल फोरम में भाग लेंगे। इंडो पैसिफिक मिनिस्ट्रियल फोरम किस संगठन का एक मंच है? तो यूरोपियन यूनियन का एक मंच है। Indo Pacific ministerial forum Hind Prashant मंत्री स्तरीय मंच किसका है? तो ये यूरोपियन यूनियन का है। मालूम हो कि विदेश मंत्री इस सम्मेलन के अलावा कई देशों के विदेश मंत्रियों के साथ द्विपक्षीय बैठक वगैरह करेंगे, ये अपने काम की नहीं है। वो अपने स्वीडिश समकक्ष के साथ भारत के त्रिपक्षीय फोरम भारत, यूरोप और यूएस के उद्घाटन सत्र में भी भाग लेंगे। त्रिपक्षीय फोरम भारत किसके साथ मिलकर बना रहा है? इंडिया, यूरोप और यूएस। क्यों? क्योंकि हम साझा साझा किसमें बोलते विचारों में विश्वास करते हैं। वो विश्वास कौन सा है? लोकतंत्र का वो विचार है जिसमें हम लोग विश्वास करते हैं, चाहे यूरोप हो, अमेरिका हो, भारत हो। ये सब विश्वास जो होते हैं ये ढूंढ कर निकाले जाते हैं। अब लोकतंत्र की बात हम जब भी करेंगे तो चाइना को हम हटाने की कोशिश करेंगे वहाँ से। समझ में आ रहा है इन चीज़ें? इसीलिए बोल रहे हैं कि ये त्रिपक्षीय फोरम बना के हम आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, यात्रा के अंतिम चरण में विदेश मंत्री बेल्जियम और यूरोपीय संघ के अधिकारियों के साथ द्विपक्षीय संबंधों पर चर्चा करने के लिए ब्रुसेल्स का दौरा करेंगे। इस दौरान वो वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के साथ यूरोपीय संघ प्रौद्योगिकी परिषद की पहली मंत्रिमंडल बैठक में भी शामिल होंगे। यही सब चीज़ था मुख्य रूप से। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर यूरोपीय देशों से पार्टनरशिप की उम्मीद भी हम लोग कर रहे हैं कि वो लोग हमें मदद करेंगे इसके टेक्नोलॉजी को डेवलप करने में। हिंद महासागर सम्मेलन काफ़ी कुछ क्लियर हो गया होगा, कहाँ पर आयोजित हो रहा है, किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी है, इसके बारे में और डिटेल में इस टॉपिक को नोट करके रखा कीजिए और इसको डिटेल में जब पढ़ के जाएंगे एग्जामिनेशन में तो एक भी सवाल नहीं छूटेगा।
अगले सवाल पर चलते हैं हम लोग। ये तो ये लोग लड़ झगड़ रहे हैं, ये तो राजनीतिक चीज़ें रहती हैं, इसमें हमारे काम का तो कुछ है नहीं। अगला है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग से संबंधित चीज़ें। क्या ये संवैधानिक है? नहीं, ये एक वैधानिक आयोग है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भी होता है, राज्य स्तरीय भी मानवाधिकार आयोग होता है। क्या ये स्वतः संज्ञान ले सकती है? स्वतः संज्ञान लेकर मीडिया रिपोर्ट देखकर ये खुद से भी संज्ञान ले सकती है किसी भी चीज़ को, और सरकारों को नोटिस भेज सकती है। इसके बाद सिविल कोर्ट की शक्तियाँ होती हैं, सिविल कोर्ट की शक्तियाँ होती हैं मानवाधिकार आयोग के पास। बस ये चीज़ क्लियर हो गया। इसके सदस्य सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज वगैरह बन सकते हैं। पिछले साल ही अमेंडमेंट किया है भारत सरकार ने इसमें। पहले था कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश ही बन सकते हैं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट और हाई हाई कोर्ट के न्यायाधीश बन सकते हैं इसका सदस्य। ओके, बाकी अगले पर चलते हैं, अगले न्यूज़ में देखते हैं। जातिगत जनगणना हम कवर कर चुके हैं, पहले ही मैं बता चुका हूं कि इसमें कुछ ऐसा खास था नहीं। बस क्या था कि केंद्र सरकार का केंद्रीय सूची का विषय था जिस पर राज्य सरकार कानून बनाने की कोशिश कर रही थी, तो उसको क्या किया सुप्रीम कोर्ट ने, उसको रोक दिया। यहाँ पर एक क्या दिया हुआ, हजारीबाग में ईसाई से मुस्लिम बनी रांची की महिला की हत्या, पति समेत दो गिरफ्तार। इसमें हमारे काम का कुछ भी नहीं है, बकवास न्यूज़ है इसमें क्या हम लोग देखेंगे। अब बात करते हैं आज के आर्टिकल की। आज के आर्टिकल में एक बेकार आर्टिकल है, अधर मटका पाकिस्तान का भविष्य। पाकिस्तान का भविष्य कब अच्छा ही था कि अब बुरा होगा, बर्बाद ही है वो तो। भारत विरोधी एक और हास्यास्पद रिपोर्ट। देखो, इन्होंने जो प्रेस स्वतंत्रता इंडेक्स आया है उस पर इन्होंने अपनी टिप्पणी की है। टिप्पणी उमेश चतुर्वेदी जी की खुद की हो सकती है, व्यक्तिगत हो सकती है, हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। बाकी हम क्या करेंगे, हम इसमें से अपने एग्जाम का काम की चीज़ निकाल लेंगे, उसको नोट डाउन करके रख लेंगे, उसको पढ़ के एग्जाम में चले जाएंगे। क्या है, इन्होंने भूमिका बहुत सुंदर शुरू किया, भूमिका लिखना सीखिए थोड़ा सा। वसुधैव कुटुंबकम की सोच वाली भारत भूमि पर क्या इतना अनाचार है कि यहाँ रोजाना मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है। संविधान प्रदत्त अभिव्यक्तियों के अधिकारों को नकार दिया गया है। हाल ही में रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक कौन जारी करता है? रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स के अनुसार दुनिया में प्रेस की आज़ादी के मामले में भारत एक सौ इकसठ देशों एक सौ इकसठवें स्थान पर है। दिलचस्प यह है कि सूची में अराजकता में डूबे पाकिस्तान की स्थिति भारत से बहुत बेहतर, यानी एक सौ पचासवें नंबर पर। मानवाधिकार की ताक पर रखने वाले तालिबान शासन को एक सौ बावनवां स्थान दिया गया है और भारत को एक सौ इकसठ स्थान दिया गया है। इसी को लेकर इन्होंने अपने विचार दिए हैं। अब वो विचार इनके पर्सनल हो सकते हैं, अच्छा है बुरा है, मीडिया आप लोग भी जानते होंगे। हमें उस चीज़ों पर नहीं जाना। हम हर चीज़ में पाकिस्तान और अफगानिस्तान से ही क्यों कंपेयर करते हैं, अमेरिका और नॉर्डिक कंट्रीज से भी तो कंपेयर कर लो। देखो स्वीडन कहाँ है, है ना। हर चीज़ में इन्हीं मरे हुए देशों से कंपेयर क्यों करना। अब आ जाते हैं अपने काम की चीज़ पर। पहला तो इस फैक्ट को याद रखिएगा, ओके। रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर ने जारी किया है। भारत की रैंकिंग एक सौ इकसठ है एक सौ अस्सी देशों में। पहली बात तो इसको याद रखिएगा।
सरकार की एक रणनीति होती है और बहुत सारे मीडिया पर्सन्स की भी कि जो रिपोर्ट हमारे फेवर में आता है उसको हम सपोर्ट कर देते हैं, उसको लेकर हम उल्लास मनाने लग जाते हैं, चाहे वो ईज ऑफ डूइंग इंडेक्स हो, चाहे वो हमारी इकॉनमी को बेहतर बताते हों वगैरह वगैरह। जिस रिपोर्ट हमें ख़राब बताया जाता है उसको हम खारिज कर देते हैं। हमें इस पर भी टिप्पणी नहीं करनी है। हमसे क्या पूछा जा सकता है कि मीडिया के लोकतंत्र में क्या भूमिका हो सकती है, क्या मीडिया में कुछ चुनौतियाँ क्या हैं मीडिया के समक्ष, क्या मीडिया हमारी वाकई आज़ाद है और उसके समक्ष समाधान क्या हो सकता है उस चीज़ का। आर्टिकल 19 से जोड़ सकते हैं, जहाँ पर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दिया गया है, उसी के तहत मीडिया पर्सन्स को संवैधानिक संरक्षण प्राप्त होता है, मीडिया वालों को बोलने की आज़ादी प्राप्त होती है उन्नीस एक के तहत, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के तहत। हमें उस चीज़ पर ध्यान देना है। और क्या जो ध्यान देना है कि लोकतंत्र मीडिया की क्या आवश्यकता हो सकती है, इस पर आपसे निबंध पूछा जा सकता है, मीडिया की आलोचना करने के लिए आपसे बोला जा सकता है। आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, उनके समक्ष कौन-कौन सी चुनौती है, उसका समाधान आप क्या-क्या तलाश सकते हैं, इस पर हमें बात करने की ज़रूरत पड़ सकती है और इसी से जुड़े हुए सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो उस पर अपने दो चार पॉइंट तैयार करके रख लीजिएगा। बाकी इस आर्टिकल में कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैं आपको डिस्कस करके बताऊं। आ, रिपोर्ट अच्छा है, बुरा है, बाइज्ड है, अनबाइज्ड है, हमें क्या लेना देना। बाइज्ड होगा, अफगानिस्तान से तो स्थिति ख़राब नहीं हो सकती है भारत की ना, ये तो एक अंडरस्टूड होता है। हमें रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने जारी किया है। चुनौती क्या हो सकता है, समाधान क्या हो सकता है, इस पर सोचकर पॉइंट्स लिखने की कोशिश कीजिएगा। लोकतंत्र मीडिया की क्या भूमिका हो सकती है, इस पर निबंध लिखने की कोशिश कीजिएगा। बस इस आर्टिकल से अपने लिए यही निकला है। अगले न्यूज़ पर चलते हैं हम लोग, उसके बाद से देखते हैं कि उसमें अपने काम की क्या की चीज़ है। ऊर्जा आत्मनिर्भरता आवश्यक। ऊर्जा आत्मनिर्भरता आवश्यक है। ऊर्जा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी देश को विकास करने के लिए। ऊर्जा का मतलब क्या होता है? एनर्जी। एनर्जी मतलब इलेक्ट्रिसिटी, पेट्रोल, डीजल, यही सब तो ऊर्जा है, यही है ना। क्या है? देश का पर्यटन केंद्र सांची कहाँ पर है ये भाई? मध्य प्रदेश की पहली और देश की दूसरी सौर नगरी बनने जा रही है। देश की दूसरी सौर नगरी बनने जा रही है। सांची में 235 किलोवाट विद्युत का उत्पादन शुरू हो चुका है। इससे एक साल में 70,407 यूनिट बिजली की बचत होगी और इतना ज़्यादा इसमें होगा। हमारे लिए क्या काम का है? सोलर एनर्जी से पिछले सिक्सटी एट में भी पूछा गया है, उसके बारे में हमें पता होना चाहिए। और ये देखेंगे कि देश की पहली कौन सी है, अगर दूसरी है सांची तो पहली कौन सी है। ये अक्टूबर 2022 का न्यूज़ है। इसमें क्या बताया गया है, ये दृष्टि का वेबसाइट है कि हाल ही प्रधानमंत्री ने गुजरात के मेहसाणा जिले के एक, एक गांव मोढेरा को भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया है। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। मोढेरा पता है किस चीज़ के लिए फेमस है? सूर्य मंदिर के लिए, संरक्षित प्राचीन स्थल के लिए प्रसिद्ध है, जो पुष्पावती नदी पर स्थित है। कौन सी नदी? पुष्पावती नदी। इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। इसे चालुक्य वंश के राजा भीम प्रथम ने 1026 से 1027 ईस्वी में बनाया था। भीम प्रथम का नाम याद रखिएगा। भीम द्वितीय जो था उसने महमूद गजनवी को परास्त किया था। इस चीज़ का महमूद गजनवी नहीं, गौरी को परास्त किया था, महमूद गौरी को पराजित किया था। ओके, सौर ऊर्जा उत्पादन और ये सब तो यहाँ पर अपने काम की चीज़ नहीं है। अपने काम की चीज़ क्या है? भारत में सौर ऊर्जा की स्थिति अपने काम की चीज़ है। इसको नोट डाउन कीजिएगा या स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा। पिछले आठ वर्षों में स्थापित सौर ऊर्जा क्षमता में उन्नीस दशमलव तीन गुना वृद्धि हुई है। यह छप्पन दशमलव छः गीगावाट है। इसके अलावा भारत ने 2022 के अंत तक 175 गीगावाट अक्षय ऊर्जा हम क्षमता हासिल करने के महत्वाकांक्षी लक्ष्य निर्धारित किया है, जिसे 2030 तक 500 गीगावाट तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। 2030 तक कहाँ तक ले जाना हमें? 500 गीगावाट तक ले जाना है। यह अक्षय ऊर्जा के लिए दुनिया की सबसे बड़ी योजना होगी। नवीकरणीय ऊर्जा के लिए दुनिया की सबसे बड़ी योजनाओं में से एक है। भारत नई सौर ऊर्जा क्षमता के मामले में एशिया में दूसरा, चीन के बाद विश्व स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा बाजार है। यह पहली बार जर्मनी को पछाड़ते हुए कुल स्थापित क्षमता सात दशमलव चार गीगावाट के क्षेत्र में चौथे स्थान पर है। याद रखिएगा इस चीज़ को। जून 2022 तक राजस्थान और गुजरात बड़े पैमाने पर सौर ऊर्जा उत्पादन के मामले में शीर्ष राज्य थे, जिनकी स्थापित क्षमता क्रमशः तिरपन परसेंट और चौदह परसेंट थी। इसके बाद महाराष्ट्र का स्थान था। अभी जब एग्जाम देने जाएं पीटी, तो उससे पहले देख लेना चाहिए कि सौर ऊर्जा उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है, और ये चीज़ तो कम से कम देख कर नोट करके जाना चाहिए, क्योंकि पूछा जा सकता है सवाल। संबंधित पहल कौन-कौन से हैं, पहल कौन-कौन से संबंधित हैं इससे? तो सौर पार्क योजना है, रूफटॉप योजना है, अटल ज्योति योजना है, राष्ट्रीय सौर मिशन है, सृष्टि योजना, ये सब किससे संबंधित है? तो सोलर एनर्जी से संबंधित है। भारत में इसके समक्ष चुनौती कौन-कौन सी है? तो अभी भी हमें बहुत सारा कुछ आयात करना पड़ता है। मॉड्यूल और पीवी सेल निर्माण क्षमता का अभाव है अपने देश में अभी भी, इसको हम बाहर से मंगवाते हैं। उसके अलावा कच्चे माल की आपूर्ति नहीं है। सिलिकॉन वेफर सबसे कच्चे महंगा कच्चा माल है जो भारत में निर्मित ही नहीं होता है, इसको हमें चीन वगैरह से इंपोर्ट करना पड़ता है। उसके बाद से सौर पीवी सेल की अक्षमताएं हैं, जैव विविधता संबंधित मुद्दे भी हैं, मूल्य निर्धारण का मुद्दा अभी भी हमारे पास है। बाकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसको अगर डिटेल में आपको लिखना हो। और यही था सोलर के संबंधित। अब अगले टॉपिक पर चलते हैं और जल्दी समाप्त करते हैं इसको। ये टॉपिक हमने कर लिया, ऊर्जा उत्पादन और आत्मनिर्भर आवश्यकता। उपद्रव से विकास की गति थमने का आशंका, ये मणिपुर का है, हमने पढ़ लिया था, इसको पहले ही पता होगा आप लोगों को। मंडल बनाम कमंडल, आपको ये बताने कि मंडल कमीशन किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में आया था, ये कोई बताने की चीज़ है नहीं, सबको पता होगा किस प्रधानमंत्री कार्यकाल में मंडल कमीशन को भारत में लाया गया था, बस आपको ये बताना है। क्वालिटी कंट्रोल से घटाई खिलौनों की कीमतें। खिलौना उत्पादन जो टॉय होते हैं उनके उत्पादन में भारत वर्चस्व हासिल करना चाहता है, क्योंकि चीन का इसमें बहुत बड़ा दबदबा है। और इसके लिए हम लोग बहुत सारे खिलौना क्लस्टर का निर्माण कर रहे हैं, जैसे कर्नाटक के पारंपरिक खिलौने, जैसे तमिलनाडु के अलग अलग क्षेत्रों के जो पारंपरिक खिलौने हैं उसको बढ़ावा देने की कोशिश की जा रही है, जिससे क्या होगा, हम खिलौने को एक्सपोर्ट कर सकते हैं बड़ी मात्रा में। और हमारे यहाँ के जो पारंपरिक खिलौने होते हैं, मिट्टी के निर्मित या लकड़ी के निर्मित, प्लास्टिक के निर्मित, अलग-अलग वस्तुओं के निर्मित, उसको बढ़ावा देने की सरकार कोशिश कर रही है। इस पर हम लोग किसी दिन डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि खिलौना क्लस्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे जुड़े हुए सवाल आप लोगों से पूछा जा सकता है। ओके, अगले सवाल पर चलते हैं हम लोग, अगले मतलब टॉपिक पर चलते हैं। अगला टॉपिक अपने काम का कुछ है नहीं, एक ही टॉपिक था पेपर में जहाँ से सवाल पूछे जाएंगे। अभी कूनो नेशनल पार्क में रखा गया है चीतों को, उनको कहाँ पर स्थानांतरित किया जा रहा है, क्योंकि उनकी संख्या जो है वो बढ़ रही है धीरे धीरे, और आने वाले दिनों में और जब उनके बच्चे होंगे तो और भी ज़्यादा ओवर पॉपुलेटेड हो जाएगा। तो इनका दूसरा ठिकाना कौन सा होगा? गांधी सागर अभ्यारण्य। और ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में ही है। गांधी सागर अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है। ये चीतों के रहने के लिए दूसरा जगह इसको खोजा गया है। और इसमें अपने काम का क्या है इस न्यूज़ में, इसको खोजने का काम किसने किया है? तो भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून। भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ पर है? तो ये देहरादून में है, उत्तराखंड राज्य में है। इसी ने इस जगह को खोजा है। क्या है नाम इसका? गांधी सागर अभयारण्य नाम है इस जगह का, गांधी सागर अभयारण्य। ये मध्य प्रदेश में है। यहाँ पर चीतों के लिए बड़ा सा खुला मैदान है। चीते तेज़ दौड़ते हैं तो उनको मैदान चाहिए खुला हुआ, पहाड़ में चीते नहीं रह सकते हैं। ये चीज़ समझ में आ रहा है ना? और उनको भागने के लिए मैदान चाहिए होता है, तेज़ भागते हैं वो। आपने सुना है कभी कि, कि भाई किसी पहाड़ में कोई तेज़ दौड़ने वाला जीव रह रहा हो? नहीं, वो छलांग लगाने में माहिर हो सकते हैं, लेकिन तेज़ दौड़ने वाले जीव सामान्य तौर से पहाड़ों में नहीं पाए जाते। इसी कारण से भूगोल को जोड़िएगा तो समझ में आ जाएगा। तो गांधी सागर अभयारण्य किस राज्य में है अपने? तो मध्य प्रदेश राज्य में है। दक्षिण अफ्रीका से लाकर श्योपुर जिले के कूनो नेशनल पार्क बसाए गए चीतों को अब दूसरा रहवास देने की तैयारी हो रही है। उनका दूसरा ठिकाना मध्य प्रदेश में तैयार होगा। मंदसौर के गांधी सागर अभयारण्य को अगले सात माह में तैयार करने का लक्ष्य है। इसके लिए राष्ट्रीय बाघ प्राधिक संरक्षण प्राधिकरण ने पाँच करोड़ रुपये स्वीकृत कर दिए हैं। एन टी सी ए इसने पाँच करोड़ रुपये स्वीकृत कर दिए हैं। अभयारण्य में अफ्रीका जैसा मैदान है, माना जा रहा है कि चीतों को रास आएगा। कूनो पार्क में इक्कीस चीते रखे जा सकते हैं और वहाँ पर वयस्क वर्तमान में सत्रह वयस्क और चार शावक ऑलरेडी रह रहे हैं, और भी जो आने समय में शावक होंगे, इसलिए ओवर पॉपुलेटेड हो जाएगा ये। अपने लिए काम का न्यूज़ इसमें यहीं तक था। अगले दिन के न्यूज़पेपर में अगला न्यूज़ हम लोग डिस्कस करेंगे जो इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you so much आप सभी का।